तो देखो एमसीयू के स्टार्ट हुए 15 साल हो चुके हैं एंड जो बच्चे 2008 में मार्वल की मूवीज देखते थे वो अब बड़े हो चुके हैं, इवन उन बच्चों के भी बच्चे हो चुके हैं। तो ऑब्वियस है कि PG-13 से ऊपर का भी वो लोग कुछ देखना चाहते हैं एंड इसलिए मैं बताने वाला हूं 10 ऐसे R rated super hero genre के मूवीज जो कोई भी adult super hero fan enjoy कर सकता है। लिस्ट में सबसे पहले है सुपर, जो कि 2010 में आई थी। कई लोग सोचते हैं कि जेम्स गन ने गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी से सुपर हीरो जॉनरा में पैर रखा है, बट 2010 में ही इन्होंने एक सुपर हीरो मूवी बना ली थी और जब उनके ऊपर कोई भी मेजर स्टूडियो का टैग नहीं लगा था तो आप समझ ही सकते हो कि जेम्स गन के जोक्स कितने डार्क हो सकते हैं। तो वैसे ही कुछ हमें इस मूवी में देखने में मिला। देखो डार्क ह्यूमर से भरा हुआ शायद ये मूवी सब एंजॉय नहीं कर पाए, शायद कुछ लोगों को ये मूवी ऑफेंड भी कर दे, लेकिन कुछ अलग देखना है तो फॉर श्योर ये मूवी देख सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। यहाँ वायलेंस है और सुपर हीरो जॉनरा पे भर भर के सार्केज्म भी। नेक्स्ट है डार्कमैन, जो कि 1990 में आई थी। अब सैम रैमी अपने super hero and horror genre के लिए फेमस हैं और आज जो सुपर हीरो मूवी आप देखते हो उसके लिए कहीं ना कहीं सैम रैमी ने ही बेस क्रिएट किया था और इस जॉनरा को मेन स्ट्रीम में लाया था। लेकिन स्पाइडरमैन के फर्स्ट मूवी से 12 साल पहले इन्होंने अपने दो expertise horror and super hero genre के कॉम्बिनेशन से डार्कमैन बनाया, वो भी लियाम नीसन के साथ। यहाँ आपको डार्क थीम के साथ एक्शन ड्रामा रिवेंज वाला प्लॉट मिलता है और साथ ही नॉयर थीम के साथ सैम रैमी का क्लासिक डायरेक्शन स्टाइल। अब R rated super hero movies की बात हो तो कोई 2005 की कॉन्स्टेंटीन को कैसे भूल सकता है। कियानू रीव्स को एक डीसी के सुपर हीरो के रोल में देखने का एक अलग ही मजा है और यार अब तो इसका सीक्वल भी कंफर्म हो चुका है तो फर्स्ट पार्ट को देखना तो बनता ही है। अब भले ही जब मूवी रिलीज हुई थी तो कॉमिक एक्यूरेसी ना होने के चलते फैंस ने भर भर के गालियां दी थी, लेकिन अभी रिसेंट की मूवीज में दूसरे कैरेक्टर्स में इससे ज्यादा चेंजेस होने लगे हैं तो पुरानी कॉन्स्टेंटीन मास्टरपीस की फीलिंग देती है। एंड ऑब्वियसली मेरे लिए नॉस्टैल्जिया का फैक्टर है तो यहाँ मैं थोड़ा बायस्ड भी हूँ। देन इसके बाद मेरी one of the favourite movie है किक-एस। मुझे कोई भी पूछता है कि मार्वल और डीसी से हटकर क्या देखना सही रहेगा तो मैं यही मूवी सजेस्ट करता हूँ। इसके दो पार्ट्स हैं, फर्स्ट पार्ट ऑसम है, सेकंड पार्ट एवरेज सा है, लेकिन जो सुपर हीरो को लेकर यहाँ टेक लिया गया है, जिस एंगल से पैरोडी थीम के साथ इसको कवर किया गया है, वो भी फुल ऑन आर रेटिंग वाले एक्शन सीन्स के साथ, ये सब देखना यूनिक एक्सपीरियंस है। यहाँ फन भी है, एक्शन भी है, इवन कॉमेडी भी है। तो जिनको सिर्फ PG-13 वाले मूवीज पसंद आते हैं फॉर श्योर उनको इस मूवी से एक बार स्विच करके ट्राई करना चाहिए। क्या पता ये जॉनरा आपको कुछ ज्यादा ही इंटरेस्टिंग लगे। आर रेटिंग की बात हो तो कोई ब्लेड की ट्रिलॉजी को नहीं भूल सकता। जब सुपर हीरो जॉनरा में घुसना थोड़ा रिस्की लगता था तो उस टाइम 1998 में वैम्पायर्स की पॉपुलैरिटी को देखते हुए इस मूवी को रिलीज किया गया एंड इसके unique action sequence, theme and most important Wesley Snipes का परफॉर्मेंस, इन सब के कॉम्बिनेशन से ये फ्रेंचाइज काफी ज्यादा सक्सेसफुल रही। इस कैरेक्टर की भी इतनी पॉपुलैरिटी हुई कि एमसीयू में भी इसका रिबूट किया जा रहा है, वो भी महर्शाला अली के साथ। बट एमसीयू में है तो आर रेटिंग के चांसेस तो कम ही लगते हैं, इसलिए सजेस्ट करूंगा कि एक बार ये ओरिजिनल ट्रिलॉजी जरूर देखना। अब ब्लेड तो बहुत पुरानी बात हो गई, बट अभी के टाइम पे किसी सुपर हीरो मूवी ने आर रेटिंग का सही यूज किया है तो वो है डेडपूल।
शायद ही कोई होगा जिसने ये मूवी नहीं देखी है, लेकिन आर रेटेड मूवी की लिस्ट हो और उसमें इसका नाम ना हो, ये कैसे हो सकता है। डेडपुल हर वो चीज प्रोवाइड करती है जो एक आर रेटेड मूवी में होना चाहिए, चाहे वो खून खराबे से भरा हुआ एक्शन सीक्वेंस हो, स्ट्रॉन्ग लैंग्वेजेस हो या फिर पलंग तोड़ परफॉर्मेंस, यहाँ आपको सब कुछ मिलेगा कॉमेडी के तड़के के साथ। इसके आगे की मूवीज अब थोड़ा लाइटर टोन को छोड़कर डार्कर टोन की तरफ जा रहे हैं, जहां सबसे पहले है वॉचमैन। डीसी के कैरेक्टर पे बेस्ड जैक स्नाइडर की इस मूवी को बहुत ज्यादा अप्रिसिएशन मिला था। डायरेक्शन से लेकर सिनेमेटोग्राफी, कलर ग्रेडिंग, सब कुछ आपको नेक्स्ट लेवल का सिनेमैटिक एक्सपीरियंस देते हैं। ऊपर से जिस तरह की स्टोरी टेलिंग हमें यहाँ देखने को मिली है वो शायद ही कभी-कभी मिलती है। इफ आप डार्कर टोन वाले सुपर हीरोज को पसंद करते हो तो ये मूवी बिल्कुल ही मिस नहीं करना और सजेस्ट करूंगा कि अल्टीमेट कट ही देखना। इसके बाद इस लिस्ट में रिसेंटली आई जोकर भी है, जहां टॉड फिलिप्स और वॉकिन फिनिक्स का कॉम्बिनेशन ने धमाल मचाया था। ये मूवी भी शायद ही कोई होगा जिसने नहीं देखा होगा। ये फिल्म सिनेमैटिक एक्सपीरियंस के हिसाब से कैसी बनी थी आप इसी से समझ सकते हो कि सुपर हीरो जॉनरा में आर रेटिंग बनने के बाद भी इसने वन बिलियन डॉलर से ऊपर का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया और इसी सक्सेस के कारण अब इसका एक सीक्वल भी आने वाला है। तो हाँ, फिर से बोलूंगा कि सीक्वल आने से पहले फर्स्ट पार्ट तो जरूर देख लेना। देन है सेकंड नंबर पे लोगन। ये मूवी भी सबने देखी है और लिटरली ह्यू जैकमैन के परफॉर्मेंस ने इस मूवी को नेक्स्ट लेवल पे पहुंचा दिया था। कई सारे ब्रूटल सीन्स एंड स्टोरी में एक इमोशनल एंगल के साथ ये आपको एक अलग ही सेटिस्फैक्शन देती है। सारे एक्समैन मूवीज में इस मूवी का टोन बिल्कुल अलग होता है, म्यूजिक बिल्कुल अलग है और एक सुपर हीरो मूवी से ज्यादा ये आपको एक अलग ही इमोशनल राइड पे ले जाएगी, जहां फील होगा कि हाँ, ये होती है एक स्टोरी की प्रॉपर एंडिंग, एक प्रॉपर कंक्लूजन। तो कुछ ब्रूटल एक्शन सीन्स के साथ एक इमोशनल एंगल देखना है और एक प्रॉपर कंक्लूजन देखना है तो लोगन तो मस्ट वॉच है। एंड इन द एंड इस लिस्ट में नंबर वन पर है जैक स्नाइडर की जस्टिस लीग। फैंस के कई सालों की डिमांड के बाद इस मूवी को रिलीज किया गया। वैसे तो ये डीसीयू का पहले पार्ट होने वाली थी, बट वार्नर ब्रदर्स के इंटरफेरेंस के चलते एक बिल्कुल ही अलग जस्टिस लीग हमें मूवी में देखने को मिला। वार्नर ब्रदर्स के अकॉर्डिंग हर सुपर हीरो को जोक मारना कंपलसरी है और इतनी बड़ी स्टोरी को दो ढाई घंटे में कवर करने से इनको ज्यादा शोज मिलते और ज्यादा कमाई होती, मतलब ऐसा इन्होंने सोचा था। हुआ बिल्कुल ऑपोजिट, जिससे कि डीसी का यूनिवर्स ही डिस्ट्रॉय हो गया। तो जो सारी कमी उस जस्टिस लीग में थी, स्नाइडर कट ने उसका ठीक ऑपोजिट किया। यहाँ सब कुछ बैलेंस था, सारे कैरेक्टर्स की back story with proper character development and future के लिए एक mega tease with some brutal action scenes, जिससे कि मेरे लिस्ट में ये मूवी सबसे आगे है R rated superhero movies में। तो अभी भी कोई ऐसा है जिसने ये मूवी नहीं देखी तो यार जरूर देखो, ट्राई करो। तो यार ये था मेरा list top ten R rated superhero movies का। इफ आपके पास भी ऐसी ही कोई मूवी का सजेशन है तो कमेंट में जरूर बताना और इस लिस्ट में से कौन कौन सी मूवी आपने ऑलरेडी देख ली है वो भी बताना। थॉर का कैरेक्टर डिस्ट्रॉय कैसे हुआ ये जानने के लिए ऊपर वाली वीडियो देखें एंड डीसी के अपकमिंग मूवीज के बारे में जानने के लिए नीचे वाली। मैं जल्दी और नए वीडियो लेकर आऊंगा। Till then be desi, be nerd.